Hello everyone, I am Anshu Agarwal और आज के टॉपिक में हम लोग बात करेंगे how to crack DILR in 100 days. अगर आपने मेरी ये बात समझ ली है ना, और ये जो मैं बातें बताने वाला हूँ ये आपको कहीं नहीं मिलने वाली, तो ध्यान से सुन लेना। मुश्किल से 5-7 मिनट का वीडियो है, एक बार सुन लेना, आपका भला हो जाएगा। भला कैसे होगा? क्योंकि समझो, CAT में नॉर्मली ये जो तीन टॉपिक हैं, सेक्शन है हमारे, वर्बल एबिलिटी, DILR और क्यूए। देखो ये दोनों जो हैं, इसमें तो क्या है कि आपने जितनी पढ़ाई कर ली, जितने कंसेप्ट अच्छे समझ लिए, जैसे वर्बल एबिलिटी में आरसी जितने अच्छे से प्रैक्टिस हो गई टॉपिक वाइज वो आपका हो गया, Quant में जितने अच्छे से सारे टॉपिक कर ली वो हो गया। DILR एक लौता ऐसा सेक्शन है, इसमें अगर आप ध्यान से देखो तो टॉपिक्स नहीं होते, है ना। तो इसमें आपका पेशेंस, आपकी स्पीड, है ना, आपका सोचने का तरीका बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और ये इकलौता ऐसा सेक्शन है CAT में, या तो ये आपको टॉप पे ले जाएगा या एकदम बॉटम पे ले जाएगा, है ना। चीज़ समझ में आई? तो या तो ये आपको एकदम टॉप पे ले आएगा या एकदम बॉटम पे, मतलब या तो आप इसमें 99 प्लस भी मार सकते हो बहुत आसानी से। इवन आप में से जितने लोग मॉक टेस्ट भी दे रहे हो, हो सकता है अगर उनके अभी 10 20 30 percentile भी आ रहे हो, हो सकता है CAT में 99 प्लस आ जाए। इस, इस पर्टिकुलर सेक्शन में ये बड़ी बात नहीं है। बाकी सेक्शन में अपन बोल सकते हैं वीए और क्यूए में कि आपके मॉक में जितने percentile आ रहे हैं रियल CAT में भी अप्रॉक्सीमेटली उतने आएंगे, लेकिन DILR में ऐसा नहीं बोल सकते। DILR में हो सकता है अभी किसी के 10 20 percentile आ रहे हैं, वो CAT में 99 प्लस मार दे। हमने एग्जाम्पल देखे हैं ऐसे। और इवन मॉक में जिनके 99 प्लस आ रहे हैं, हो सकता है कि CAT में उनके 10 20 percentile आ जाए। मैं अपने खुद ही यानी पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मेरे एक स्टूडेंट का मुझे अभी तक रिजल्ट याद है, 3 साल पुराने, आज तो वो इन्फोसिस में जॉब भी कर रही है, है ना। तो उसका क्या था कि हर मॉक में उसके 99 प्लस percentile आते थे और रियल CAT में उसके माइनस टू मार्क्स आए थे, है ना। और उसी बैच में, उसी उसमें एक और स्टूडेंट था, उसके 30-40 की रेंज में ही आते थे और CAT में उसके आई थिंक 97 प्लस आ गए थे DILR में। तो ये अनप्रिडिक्टेबल है काफ़ी। अगर आपने वो जो 40 मिनट्स हैं अच्छे से दे लिए तो आपका DILR अच्छा हो जाएगा। अब इसमें कुछ टिप्स हैं वो आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, वो ध्यान नहीं रखी तो आपका इसमें बंटाधार भी हो सकता है, ठीक है। तो उम्मीद है कि मोटा मोटा मैंने आपको एक चीज़ समझा दी कि ये पर्टिकुलर सेक्शन में या तो आप इधर जा सकते हो या एकदम इधर, ठीक है। मैं अपनी पर्सनल स्टोरी भी बताऊँ आपको, जब मैं पहली बार CAT दे रहा था तो DILR के क्वेश्चन देख के मुझे इतना समझ में आ गया था कि इसमें अगर बन गया तो एग्जाम में भी अपन कर लेंगे, तो इसमें डरने की बात नहीं है। अब तरीका क्या मैंने अपनाया था वो भी आपको बता देता हूँ, जो आप लोगों को यानी जैसा अभी वीडियो बना रहा हूँ, जिन लोगों ने बात समझ ली उनके फ़ायदा हो जाएगा, जिसने नहीं समझी हो गया काम उसका, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें बात करते हैं कॉन्फिडेंस बढ़ाने की। देखो पूरा का पूरा कॉन्फिडेंस का खेल है। कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ेगा? सबसे आसान तरीका, सबसे पहली स्टेप में, फर्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, फर्स्ट स्टेप में आपको करना है previous year questions. Previous year questions में भी अगर आप हमारे चैनल पे जाओगे तो हमने 2017 से लेके 2022 तक के DILR के सॉल्यूशंस हमारे चैनल पे आपको मिल जाएंगे। और हाँ, 2022 अभी करंट में अपलोड हो रहा है, तो इसमें <clears throat> स्लॉट 1 हम लोग पूरा अपलोड कर चुके हैं, है ना। स्लॉट 2 का एक सेट डाल चुके हैं, वो CAT आते आते पूरे स्लॉट 3 तक हो जाएगा। लेकिन आपको 2017, 18, 19, 20, 21 5 साल का पूरा मिल जाएगा और छठवें साल का भी मिल जाएगा CAT आते आते। और कुछ CAT के टफ सेट जो हैं उसके भी सॉल्यूशंस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। तो सबसे पहले पी वाई क्यूज करो। उसके अलावा देखो ये जो 100 डेज है ना, मोटा मोटा मान के चले, ये आप जिस भी दिन ये वीडियो देख रहे हो, या वीडियो देखने से आता है चैनल को सब्सक्राइब वब्सक्राइब कर दिया करो यार, तब मैं मेहनत करता हूँ आपके लिए। और चैनल को ब्रांड भी नहीं बना रहे हो, चैनल को ब्रांड बनाओ, ठीक। तो रोज एक टारगेट कर लो बस। देखो एक सेट दिए और 1 सेट एल आर, बस ये करना है आपको। तो देखो टोटल 200 सेट्स आप लगा लोगे और 200 सेट्स मोर देन इनफ है, भले ही वो पी वाई क्यू से लगा लो। अगर आप ऑनलाइन सर्च करोगे तो आपको 1990 से लेके, है ना, पूरे के पूरे पेपर मिल जाएंगे CAT के। तो 1990 से भी देखें, है ना, 30 प्लस ईयर्स के हैं, इतने क्वेश्चन लगा लोगे ना, इसके अलावा कुछ भी मत करो तो भी चलेगा, ठीक है। प्लस हाँ, अगर तरीका सीखना है कि DILR सॉल्व कैसे किया जाए, तो फिर उसके लिए तो देखो मेरी वेबसाइट, अ, पे जाओ और कोर्स परचेस कर लो, cat I P mat dot com slash cat twenty twenty three. इसमें हमने टॉपिक वाइज ब्रेकअप किया हुआ है एल आर डी आई में, ठीक है। प्लस चलो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिए, रोज एक सेट डी आई का, एक सेट एल आर का किया, ठीक है, इतना तो उम्मीदें कर लोगे, ठीक है। अब इसके अलावा नेक्स्ट स्टेप में आता है स्पीड, है ना। स्पीड और एक चीज और बता दूं आपको, डीआई करने से पहले, डीआई करने से पहले आप Quant के बस 3 टॉपिक कर लो, रेशियो, एवरेज और परसेंटेज, ये 3 टॉपिक कर लो, है ना। इनके बेसिस अगर ये आपके स्ट्रॉन्ग है तो आप डीआई आराम से बना लोगे। अब जैसे अगर आपने मेरे वीडियोस फॉलो करते हो तो अभी रिसेंटली मैंने CAT 2022 स्लॉट 2 का जो सेट 1 लिया है, है ना, वो पूरा रेशियो के कंसेप्ट पे ही था, है ना। जिसको रेशियो आता हो उसके लिए सेट बहुत आसान होगा, ठीक है। चीज़ समझ में आ गई। ये 3 टॉपिक कर लो, फिर डीआई पे प्रैक्टिस चालू कर दो, ठीक है। अब स्पीड बढ़ाने के लिए देखो DILR में क्या है नॉर्मली, अब इसमें पूरा टाइम मैनेजमेंट का खेल है। देखो CAT में आने 4 सेट, चार सेट आने हैं, है ना, ध्यान से समझना, set one, set two, set three, इसे अपन इसको इसका ब्रेकअप कर लें, सेट फोर, चार सेट हैं, दो मान लो डी आई के हैं और दो एल आर के हैं। कई बार इनकी डी आई भी एल आर जैसी ही लगती है, ठीक है। चार सेट हैं और ये लोग आपको कितना दे रहे हैं, फोर्टी मिनट्स, है ना। फोर्टी मिनट मतलब टेन मिनट पर सेट, पॉसिबल नहीं है। पहले तो ये चीज़ दिमाग में बिठा लो, है ना, ये उन्हीं के लिए पॉसिबल है। और चार सेट पूरे के पूरे वो ऊपर से जो अलग से ही पैदा होके आते हैं वही कर सकते हैं, है ना। बाकी ये जो ट्वेंटी क्वेश्चन हैं, फाइव क्वेश्चंस पर सेट रहेगा, तो ये ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, है ना, इसमें से आप तीन सेट अभी अगर कर लो, सेट थ्री सेट्स भी अगर आपने कर लिए तो आपके हंड्रेड percentile आ जाएगा, है ना। ये मान के चलो तीन सेट भी कर लिए तो हंड्रेड percentile आ गया, मतलब पहले आपके पास टेन मिनट था पर सेट के लिए, ये चीज़ ध्यान से समझ लेना। अब यही बढ़ के थर्टीन मिनट हो गया है, ठीक है, क्योंकि तीन सेट भी करोगे हंड्रेड percentile मार दोगे, है ना। और दो सेट भी कर लिया नाइन्टी फाइव प्लस तो आराम से पहुंचोगे, आराम से, बिल्कुल घबराना ही नहीं। तो अब इसमें क्या होगा, इसमें आपको जो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ये आपकी जो प्रैक्टिस होगी ये आप मॉक टेस्ट के थ्रू ही कर सकते हो। तो मॉक टेस्ट अब जब आप दो, है ना, फुल लेंथ मॉक के ही थ्रू प्रैक्टिस करना, है ना, और उसमें कोशिश करना जिनकी बिल्कुल भी अभी ज़ीरो है DILR, कोशिश करो कि शुरुआत के कुछ में एक सेट कम से कम पूरा अच्छे से बनाना। एक सेट मतलब फाइव क्वेश्चंस, है ना, जिनका एक सेट अच्छे से बनने लगे, मान के चलो नाइन्टी प्लस percentile की रेंज में आ गए, और जिनका ऑलरेडी एक सेट जिनसे बनता हो वो कोशिश अब करो कि दो सेट बना लें, है ना, और जिनसे दो सेट बनते हो वो कोशिश करो तीन सेट बना लें, और जिनसे तीन बनते हो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, फिर भी आप कोशिश करो कि चारों सेट बनाओ। लेकिन मैक्सिमम कहानी यहीं पर अटक जाती है मैक्सिमम लोगों का, मैं जानता हूँ। तो देखो जो लोग एक सेट कर पा रहे हैं, एक भी नहीं कर पा रहे, वो कोशिश करो कि अगले चार पाँच छः मॉक जो दो, हफ्ते में एक या दो मॉक से ज़्यादा अभी मत देना। वो कोशिश करो कि एक सेट बनने लगे, कम से कम नाइन्टी तो छू लोगे। जिनके एक सेट ही बन रहा हो वो कोशिश करो दो सेट बना लो, ठीक है। और हाँ, DILR की आगे और भी मैं टिप्स देते जाऊंगा, अभी बेसिक लेवल पे आपको समझा रहा हूँ, फिर जैसे जैसे CAT नज़दीक आएगा तब मैं और percentile इंक्रीज करने के आपको टिप्स बताऊंगा। अभी कंसेप्ट पे ध्यान देते हैं, percentile बढ़ाने पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते, है ना, पहले प्रोसेस समझ लो। तो जिनसे एक, एक भी सेट नहीं बन रहा वो कोशिश करो एक सेट बना लो, पूरा चालीस मिनट एक ही सेट पे दे दो, कोई दिक्कत नहीं, तीन चार अगले मॉक में। जिनसे एक सेट हो पा रहा है वो दो सेट पे कंसंट्रेट करो, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट सब दे दो। जिनसे दो सेट हो पा रहे हैं वो तीन सेट पे कोशिश करो, ठीक है। और जिनसे तीन हो पा रहे हैं उनको चार की कोशिश करनी चाहिए, वैसे तीन सेट में भी आप हंड्रेड छू लोगे, ठीक है। तो ये अप्रोच अभी रखो अगले एक दो महीने तक, एक दो महीने मतलब पूरा अगस्त निकाल दो, पूरा सितंबर इसी पे ध्यान दो। तो जितनी मैंने आपको टिप्स दी हैं ये, तो ये आप अगस्त सितंबर एंड तक इतना कर लो। फिर अक्टूबर नवंबर जब अपना आएगा उसमें फिर मैं आपको और परसेंटाइल इंक्रीज करने के टिप्स बताऊंगा कि जो सेट हम छोड़ रहे हैं उनमें भी कैसे क्या अटेम्प्ट किया जाए। और इस बार जो हमारा बच्चा था जिसके ओवरऑल 99 थे, अभी उसका एम लखनऊ में भी हो गया था फाइनली, तो उसने एक्सएल आर आई जमशेदपुर ही लिया है, है ना। उसके DILR में भी 99 प्लस percentile थे। उसने मेरी टिप्स बहुत फॉलो की थी हर सेक्शन में। Quant में तो उसके मुझे एग्जैक्ट परसेंटाइल पता है 99.93 था, है ना। DILR में आई थिंक 99 प्लस था, इतना तो कंफर्म है, लेकिन कितना प्लस था वो मुझे नहीं मालूम। और उसने पूरी बातें फॉलो की थी, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोग भी फॉलो करोगे। और कोई भी डाउट हो, अब तो हमने हमारी वेबसाइट पे लाइव चैटिंग का भी ऑप्शन चालू कर दिया, तो आपके प्रिपरेशन रिलेटेड कोई भी डाउट हो हमसे पूछ सकते हो हमारी वेबसाइट पे जाके catipmat dot com पे, ठीक है। तो उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको काफ़ी अच्छे से पसंद आया होगा। Thanks for watching this video.